हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं my dear कि आप सब लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे और अपने तैयारी में जी जान से जुटे होंगे। नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, RANKERS ENGLISH EDUCATION के इस खूबसूरत सा प्लेटफॉर्म पे आप सबका दिल की गहराइयों से स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, कल हम लोगों ने song of myself के अच्छे तरीके से उसके एक्सप्लेनेशन के रूप एक्सप्लेनेशन के को लेकर के जिक्र किया, लेकिन आज जो बात हम लोग करने वाले हैं वो basically song of myself के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव को लेकर के, जो आपके एग्जामिनेशन में बार-बार देखने को मिलते हैं। और इस बात की मैं आपको एश्योरेंस देना चाहता हूं मेरे प्यारे साथियों कि जो भी ऑब्जेक्टिव यहाँ पे कराया जाएगा इससे बाहर आपके एग्जामिनेशन में देखने को नहीं मिलेंगे। वैसे आप सबको पता है कि जिस बैच में अगर, जिस बैच में अभी आप स्टडी कर रहे हो मेरे भाई, उस बैच का नाम है RANKERS BATCH, यानी एक ऐसा बैच जो आपको सबसे ऊपर रखेगा, एक ऐसा बैच जो आपको सबसे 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 हाई क्वालिटी का मटेरियल प्रोवाइड करेगा। मैं आपके सामने लेकर के आया हूं मेरे भाई song of myself के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जामिनेशन में बार-बार पूछा जाएगा। याद रखना, बेहतर से बेहतर होने की तलाश करो, बेहतर से बेहतर होने की तलाश करो, मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करो, टूट जाते हैं शीशे पत्थर की चोट से, टूट जाते हैं शीशे पत्थर की चोट से, पत्थर टूट जाए ऐसे शीशे की तलाश करो। बस मेहनत करते रहो, जी तोड़ मेहनत करते रहो, 2024 में आपका नाम सबसे ऊपर होना चाहिए। गॉट ना? चलिए मेरे भाई, तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जो भी स्टूडेंट्स अगर RANKERS BATCH ज्वाइन नहीं किए हो मेरे भाई, वो जल्दी से जाकर के RANKERS BATCH को ज्वाइन कर लो। वहां बेसिकली हम लोग सिस्टमेटिक तरीके से एक एक चीज के बारे में स्टडी करने वाले हैं। गॉट ना? आइए, सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने आने ही वाला है मेरे प्यारे साथियों। एक मिनट, एक मिनट, बस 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 अच्छे तरीके से आप मेहनत करते रहो और मैं कुछ नहीं चाहता हूं आपसे, ठीक है? आइए, सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, how many times the word you has been used in song of myself. मेरे प्यारे साथियों, क्वेश्चन बेसिकली ये बोला गया है, क्वेश्चन बेसिकली ये बोला गया है मेरे भाई कि यू शब्द का प्रयोग, वाई ओ यू, इस यू शब्द का प्रयोग basically song of myself chapter में कितने बार किया गया है। तो याद रखना मेरे भाई, यू शब्द का प्रयोग और आई शब्द का प्रयोग, इस दोनों का प्रयोग ना आपके song of myself में दो दो बार किया गया है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा twice, that means A for America. A for America एकदम सही जवाब है। आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है मेरे प्यारे साथियों। क्वेश्चन है, the word schools stands for blank in song of myself. भैया मेरे, मैं एक चीज कल के कल के क्लास में मैंने एक चीज आपको बताया था कि सर इस क्रीड्स का मतलब होता है पंथ, बताए थे ना, और उसी टाइम मैंने डिस्कस किया था आपके सामने स्कूल। इस स्कूल का मतलब होता है मेरे भाई विचार, विचार नहीं, विचार का कलेक्शन, जिसको हम लोग सिस्टम ऑफ थॉट बोलते हैं। इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा B for Bihari Babu, that means system of thought. कुल मिला के याद रखना, इस स्कूल शब्द का मतलब होता है मेरे भाई बहुत सारे विचारों का कलेक्शन। गॉट ना?
आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, who has been compose, sorry, who has composed the poem song of myself? Song of myself के रचयिता निम्नलिखित में से कौन है? तो आप सब लोग अच्छे तरीके से जानते हो कि song of myself को लिखने का काम किए थे उस इंसान का नाम था वॉल्ट विटमैन, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा ए फॉर अमेरिका। जब बात आती है वॉल्ट विटमैन को लेकर के तो याद रखना मेरे भाई 1819 में पैदा हुए थे और 1892 में इनका डेथ हुआ था। ये बेसिकली अमेरिका के रहने वाले थे। कहाँ के रहने वाले थे मेरे भाई? अमेरिका के रहने वाले थे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, Walt Whitman, Walt Whitman was a blank poet. Walt Whitman basically कहाँ के पोएट थे? ऑप्शन है आपके सामने American, Indian poet, an American poet, a British poet या फिर नन ऑफ these. तो आपको याद होगा मेरे प्यारे साथियों, जब हम बात करते हैं वॉल्ट विटमैन को लेकर के, तो जो वॉल्ट विटमैन साहब है ना, जो वॉल्ट विटमैन साहब है वो बेसिकली एक अमेरिकन पोएट है, इसलिए बी फॉर बिहारी बाबू एकदम करेक्ट आंसर होगा। आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, Whitman, Whitman was born in. Walt Whitman साहब का बेसिकली जन्म कब हुआ था? तो मैंने आपको बताया कि वॉल्ट विटमैन साहब का जन्म हुआ था 1819 में, इसलिए सी फॉर चांद के पार चलो एकदम करेक्ट आंसर होगा। मेरे भाई मैंने आपको चिल्ला चिल्ला के बताया था, जब बात आएगा वॉल्ट विटमैन को लेके, जब बात आएगा मेरे प्यारे साथियों वॉल्ट विटमैन को लेकर के, तो आपके दिमाग में बहुत सारी बातें तो चलना ही चाहिए, लेकिन मेरे भाई कम से कम जो मैं बोल रहा हूं वो बातें चलना चाहिए। कौन कौन? इनका जन्म हुआ था 1819 को और इनका डेथ हुआ था 1892 को, और ये बेसिकली अमेरिका के रहने वाले थे। कम से कम इतनी चीजें आपको पता होना चाहिए। जब हम बात करेंगे इनके कलेक्शन को लेकर के, तो दो फेमस कलेक्शन याद रखना मेरे प्यारे साथियों, एक है leaves of grass, leaves of grass जो कि पब्लिश हुआ था मेरे भाई 1855 को, और दूसरा है जिसका नाम है मेरे भाई ड्रम टैप्स जो कि पब्लिश हुआ था 1866 को। कब पब्लिश हुआ था मेरे भाई? 1866 को। ठीक है, ये सारी जानकारी आपके पास होनी चाहिए। आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। Next question in front of your screen guys, Walt Whitman died in. Walt Whitman साहब का डेथ कब हुआ था? तो मैंने अभी आपको बताया कि वॉल्ट विटमैन साहब पैदा हुए थे 1819 को और ये इस दुनिया को छोड़ करके चले गए थे 1892 को, that means बिरानवे को, 1892। डी फॉर दोबारा गलत मत करना, एकदम सही जवाब है। आजा मेरे भाई नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, Uh, song of myself is, song of myself का बेसिकली टाइप कैसा है? ऑप्शन है a lyric, an epic, a sonnet या नन ऑफ these. तो एक चीज अगर आपको याद होगा तो जब हम लोग स्टडी कर रहे थे Sweetest love I do not go के बारे में, तो sweetest love I do not go कैसा पोएम था मेरे भाई? तो मेटाफिजिकल पोएम था। कैसा था? मेटाफिजिकल पोएम था। लेकिन हम बात करेंगे song of myself को लेकर के, तो ये बेसिकली एक लिरिकल पोएम है, that means lyric है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा A for America. A for America is the right answer everyone. Next question की ओर मूव किया जाए और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। जल्दी से देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन लिखा हुआ है the opening section of song of myself is entitled has. अच्छा, कुल मिला के ये बोला गया है कि जो song of myself जो चैप्टर है आपके सामने, उसकी शुरुआत बेसिकली किससे होती है? ऑप्शन है आपके सामने ग्रास से, I celebrate myself, animal या फिर नन ऑफ this. तो आपको पता है मेरे भाई, जब हम बात करते हैं song of myself को लेकर के, तो इसकी शुरुआत होती है I celebrate myself and sing myself, इसलिए हम बोल सकते हैं कि सर इसके जो ओपनिंग का इंटाइटल्ड है ना, वो basically I celebrated myself है, that means B for Bihari Babu. आते हैं हम लोग अगला question, who is the speaker in song of myself I celebrate myself. मेरे प्यारे साथियों, song of myself के बेसिकली पोएट का क्या नाम है, song of myself के स्पीकर का क्या नाम है? ऑप्शन है Emerson, Robert Frost, Walt Whitman या फिर नन ऑफ this. तो इसका करेक्ट आंसर होगा Walt Whitman, that means C for चाँद के पार चलो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, according to song of myself I celebrate myself the speaker is a great lover of. भैया according to song of myself यानी song of myself poet के अनुसार, पोएम के अनुसार, पोएम के अनुसार इसके जो पोएट है ना, मतलब इनके जो song of myself के जो स्पीकर है वो बेसिकली किसका बहुत बड़ा लवर है? ऑप्शन है आपके सामने आर्ट का लवर है, कॉमर्स का लवर है, साइंस का लवर है या फिर नेचर का लवर है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे भाई, ये नेचर का लवर है, that means the lover of nature, D for Dulhe Raja. आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Walt Whitman, Walt Whitman has written the poem. निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा पोएम है जिसको वॉल्ट विटमैन साहब ने लिखा? तो आप सबको पता है मेरे भाई, इसका करेक्ट आंसर होगा song of myself. जब हम बात करते हैं एन एपिटाफ को लेकर के, तो आपको पता है एन एपिटाफ को लिखने का काम किए थे वॉल्टर डीलामेयर। कौन लिखे थे? अरे बोलो ना, वॉल्टर डीलामेयर साहब। The soldier को किसने लिखा? तो आपका जवाब होगा कि सर रूपर्ट ब्रूक ने लिखा। किसने? अरे बोलो मेरे भाई, रूपर्ट ब्रूक ने लिखा। अब फायर हिम को किसने लिखा? तो फायर हिम को लिखने का काम किए थे उस इंसान का नाम था केकी एन दारूवाला। ओहो, केकी एन दारूवाला, दारू वाला, चाय वाला, टोकरी वाला, छिपा वाला, बाल्टी वाला, गोबर वाला, ये सब इंडियन ही होते हैं, ठीक ना? तो याद रखना। चलो आगे आ जाओ।
नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Walt Whitman is a is blank years old. आपको मैंने बताया था कि वो कहते हैं कि मैं अभी सैंतीस साल का हो चुका हूं और अपने हेल्थ को लेकर के एकदम परफेक्ट हूं और मैं भगवान से यही विनती करता हूं कि मेरा हेल्थ मरते दम तक ऐसा ही रहे। That means कितने साल के थे? तो सैंतीस साल के थे, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा डी फॉर दोबारा गलत मत करना। Next question, hoping to cease not till death, मुझे आशा है कि मैं मरते दम तक ऐसा ही रहूंगा। ये लाइन बेसिकली कहां से लिया गया है? Sweetest love I do not go से, song of myself से, the soldier से या फिर फायर हिम से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा song of myself, that means B for Bihari Babu. जब हम बात करते हैं sweetest love I do not go को लेकर के, तो इसको जो लिखने का काम किए थे उस इंसान का नाम था जॉन डन। जब हम बात करते हैं मेरे भाई the soldier को लेकर के, तो इसको जो लिखने का काम किए थे उस इंसान का नाम था रूपर्ट ब्रूक। जब बात आती है फायर हिम को लेकर के, तो इसको जो लिखने का काम किए थे ना उस इंसान का नाम था केकी एन दारूवाला। क्या नाम था मेरे भाई? केकी एन दारूवाला। अरे बात समझ में आ रहा है तुम लोगों को? चलो आजा। दारू, दारू का नाम जो ले रहा हूं ना, तो इससे बहुत सारे बच्चे को तो पूरा चीज याद आता, आ, आ जाता होगा, पूरा इमेजिनेशन बना लेते होंगे, और कुछ बच्चे तो, अ, ग्लास उलास लेकर के मारना भी स्टार्ट कर देते होंगे। अरे नहीं, वो सब गलत चीज है भाई मेरे, मत करो। अरे तुम्ही को बोल रहा हूँ, काहेला मन छटपटा रहा है, भाट पगला। आजा आगे क्वेश्चन है, I celebrate myself and sing myself is written by. मैं खुद में खुशियां मनाता हूं, मैं खुद में गीत गाता हूं, ये लाइन बेसिकली किसके द्वारा लिखा गया है? तो ऑप्शन है आपके सामने Walt Whitman, W H Auden, John Keats या डब्ल्यू बी ईट्स। तो इसका करेक्ट आंसर होगा Walt Whitman, that means A for America. जब हम बात कर रहे हैं मेरे भाई वॉल्ट विटमैन को लेकर के, तो वॉल्ट विटमैन साहब जो लिखने का काम किए थे उसका नाम बोलो ना प्लीज। तो आपका करेक्ट आंसर होगा song of myself. क्या होगा मेरे भाई? Song of myself. बोलो कोई तकलीफ यहां तक मेरे भाई को? अरे कोई तकलीफ तो नहीं? चलिए आगे आइए। डब्ल्यू एच ऑडन किसको लिखने का काम किए थे? तो आपका जवाब हो जाएगा now the leaves are falling fast. Now the leaves are falling fast, इसको लिखने का काम किए थे उस इंसान का नाम था, क्या नाम था? W H Auden. John Keats ode to autumn, ode to autumn का नाम सुने हो ना, जो कि चौथा चैप्टर है। ओड टू ऑटम जो है मेरे भाई, इसको भी लिखने का काम किए थे उस इंसान का नाम था जॉन कीट्स। बात समझ में आ रही है? आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है। In the sorry in I in the first line of the poem song of myself is the poet. अच्छा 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 अच्छा, सुनो, I in the first line of the poem song of myself is the poet. सुन मेरे भाई, जो आई शब्द का प्रयोग है वो basically a song of myself के पहले लाइन में किया गया है। इसमें ये पहले लाइन में जो किया गया है वो बेसिकली किस पोएट के लिए किया गया है? अरे मेरे भाई, जो चैप्टर पढ़ रहे हैं और उस चैप्टर को जो लिखा है उसी के बारे में किया गया होगा, इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे भाई? ऑप्शन है आपके सामने जॉन कीट्स, कमला दास, जॉन डॉन या फिर वॉल्ट विटमैन। आई शब्द का प्रयोग किसके लिए? तो कवि खुद के लिए किए हैं, लेकिन कवि कौन है? आपका जवाब होगा वॉल्ट विटमैन साहब है। बात समझ में आ रही है? यानी डी फॉर दुल्हे राजा करेक्ट आंसर है। जब हम बात करते हैं इस जॉन कीट्स को लेकर के मेरे प्यारे साथियों, तो याद रखना ode to autumn, ode to autumn याद रखना मेरे भाई। कमला दास के बारे में याद रखना my grandmother's house, my grandmother's house, इसको लिखने का काम किए थे कमला दास। जब जॉन डन की बात आती है तो sweetest love I do not go. Next, अगला क्वेश्चन आपके सामने है 16 number question. In the poem song of myself the poet blank for himself. Sir, a song of myself जो पोएम है, song of myself जो कविता है, इसमें कवि बेसिकली खुद में क्या करते हैं? खुद में हंसते हैं, खुद में चिल्लाते हैं, खुद में गाते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा कि सर वो खुद में आ, गाते हैं, इसलिए सी फॉर चांद के पार चलो एकदम सही जवाब है। नेक्स्ट 70 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है। And what I assume you shall assume is taken from the poem. जैसा मैं कल्पना करता हूं, उम्मीद करता हूं कि तुम भी वैसा ही कल्पना करोगे। ये लाइन बेसिकली किस चैप्टर से लिया गया है? तो आप ऑप्शन है आपके सामने song of myself, an epitaph, the soldier, fire him. इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों song of myself, that means A for America. ठीक है, आ जाइए अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आई हार्बर फॉर गुड और बैड, मैं अच्छा और बुरा दोनों में यकीन करता हूं। ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो सबसे पहली बात ये पता करो कि ये लाइन कहां से लिया गया है। मैं अच्छाई में भी और मैं बुराई में भी दोनों में यकीन करता हूं, ये लाइन लिया गया है song of myself से। अब दिमाग लगाओ कि song of myself को किसने लिखा। यस, एकदम करेक्ट आंसर है Walt Whitman, that means C for चांद के पार चलो। कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको मैं दे देता हूं मेरे भाई। जब हम बात करते हैं वॉल्ट विटमैन को लेकर के, तो याद रखना मेरे प्यारे साथियों, मैं बार बार बोल रहा हूं, लीव्स ऑफ ग्रास आपको याद रखना है। लीव्स ऑफ ग्रास कब पब्लिश हुआ था? 1866, सॉरी 1855 को पब्लिश हुआ था। गॉट ना? दूसरा मेरे भाई ड्रम टैप्स, ड्रम टैप्स कब पब्लिश हुआ था मेरे भाई? तो 1866 में पब्लिश हुआ था। तीसरी बात कि इन्होंने वॉल्ट विटमैन साहब जब गृह युद्ध हो रहा था, जब सिविल वॉर चल रहा था मेरे भाई, सिविल वॉर, तो सिविल वॉर कब चल रहा था? 1861 में।
इस समय पे 1861 में इन्होंने बेसिकली बेसिकली किस रूप में काम किया था, तो आपका जवाब हो जाएगा कि सर ये वॉलंटियर के रूप में काम किए थे। किस रूप में? वॉलंटियर के रूप में। इतनी बातें आपको पता होना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं मेरे प्यारे साथियों कि आपको एक एक चीज समझ में आया होगा, मजा आया होगा, दिल बाग बाग हो गया होगा, दिल में गुल खिलने स्टार्ट हो गए होंगे। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? जल्दी से बता दो मेरे भाई, आपको बात समझ में आई कि नहीं आई? मैं उम्मीद करता हूं कि हर एक बात समझ में आ गई होगी। अगर बात समझ में आ गई है मेरे प्यारे साथियों और ये क्लास अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप RANKERS ENGLISH EDUCATION का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, ऐप डाउनलोड कर सकते हो और वहां पे जाकर के RANKERS BATCH ज्वाइन कर सकते हो for your better experience, for your better performance. Got ना? मिलते हैं फिर हम लोग कल की क्लास में। आज की सभा को यहीं पे समाप्त करते हैं। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all and जय हिंद।